नमस्कार welcome back to your own channel wealth saga fifth of October 2024 ये वीडियो थोड़ा सा हट के है दोस्तों, क्योंकि इस वीक में zerodha ने अपने एनुअल स्टेटमेंट्स को पोस्ट किया, अपनी एनुअल फाइलिंग्स करी, जिसमें कि zerodha ने पिछले साल के कंपैरिजन में 62 परसेंट का जंप दिखाया है प्रॉफिट्स में। इनफैक्ट अगर आप देखें तो कंपनी की जो रेवेन्यू है, रेवेन्यू 8320 करोड़ रुपीज़ आया है, जो कि वन बिलियन डॉलर्स है। सो, जहाँ पिछले साल कंपनी के प्रॉफिट्स थे मात्र 4700 करोड़, जो कि बढ़ करके अभी जैसा कि आप देख पा रहे हैं it has risen substantially to 4700 crore. तो ये 62 परसेंट का जो जंप हुआ है, अब काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर इतनी बड़ी धनराशि का आप करेंगे क्या, इतनी बड़ी धनराशि का वो करते क्या है, how do they invest this money, where do they invest this money? So दोस्तों ऐसा नहीं है कि zerodha Stocks में इन्वेस्टमेंट करता नहीं है। There are five stocks which we are going to study in this important video, जिसमें कि zerodha का मेजर इन्वेस्टमेंट है। लेकिन इसके अलावा भी zerodha दोस्तों स्टार्टअप्स में इन्वेस्टमेंट करता है। उसकी एक, एक सब्सिडरी है जिसका नाम है रेन मैटर, जो कि बेसिकली नए स्टार्टअप्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं। अगर आप मुझसे पूछें कौन से लीडिंग स्टार्टअप्स हैं जिसमें कि उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, स्मॉल केस नाम आपने सुना ही होगा, डिटो, डीजीओ। इसके अलावा दोस्तों कुछ अलग बड़े-बड़े जो, जो नाम है जो कि हो सकता है आपने सुने ना हो, बट अपनी फील्ड में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, उनमें से Akshayakalpa solar square is one of the solar power panel बनाने वाली कंपनी है, वो भी zerodha के द्वारा बैक्ड है। इसके अलावा बहुत सारे स्टार्टअप हैं जिसमें कि zerodha ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, right from sports to fitness to food hygiene. So overall अगर आप देखें तो zerodha का इकोसिस्टम क्रिएट कर रहा है फॉर स्टार्टअप्स। ऑफ कोर्स इतना बड़ा पैसा है, एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है, तो this money has to be invested somewhere. और ऐसा नहीं है दोस्तों कि zerodha ने सिर्फ स्टार्टअप्स में ही इन्वेस्टमेंट किया है, कुछ Stocks में भी इन्वेस्टमेंट किया है। पांच स्टॉक्स जो कि लीडिंग होल्डिंग्स हैं zerodha की as far as stocks are concerned, उनको डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों कि उन्होंने जितने भी Stocks पिक किए हैं वो सारे के सारे मल्टी बैगर हुए हैं, इट्स नॉट लाइक दैट. लेकिन there have been good stocks, there have been good out performing stocks. दोस्तों सबसे पहला स्टॉक जिसको कि हम लोग स्टडी कर सकते हैं, स्टॉक का नाम है फेडरल बैंक। और जो लोग भी हमसे पुराने एसोसिएटेड हैं, they know it very well and I have been reiterating time and again, time and again. जब फेडरल बैंक का स्टॉक मात्र अस्सी रुपये के आसपास ट्रेड करता था आज से करीब दो साल पहले। दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूँ फेडरल बैंक के लिए कि ये वो बैंक है जो कि चुपचाप अपने रिजल्ट्स पोस्ट करता है, ना हल्ला ना गुल्ला, अपने अच्छे रिजल्ट्स हर एक क्वार्टर में आप देखेंगे कंपनी के जो रिजल्ट्स हैं they have come substantially better than the previous quarters. अच्छा, zerodha का two crore forty seven lakh ninety eight thousand से ज़्यादा के शेयर्स, मतलब कंपनी की ओवरऑल इक्विटी में से वन पॉइंट जीरो टू परसेंट का स्टेक zerodha का है। इनफैक्ट दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि उनके इन्वेस्टमेंट में आ, कितना बड़ा प्रोफ कितना बड़ा पोर्टफोलियो फेडरल बैंक का है, तो Federal Bank holds a very very small portfolio in their entire in in their entire portfolio very very small size. अगर आप मुझसे पूछें कि स्टॉक की परफॉर्मेंस के बारे में अगर हम लोग स्टडी करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं पब्लिक होल्डिंग 26% की है, मतलब जो 74% की होल्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में। मेरी बात आपको समझ में आ रही है। अभी 74% की जो होल्डिंग है उसमें से 1% तो zerodha broking का ही है। अच्छा, कंपनी के रिटर्न रेशियोज के बारे में बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी जैसा कि मैंने आपको बताया, ये कंपनी ना तो बहुत आगे है जो लीडिंग फ्रंट पर रहें और मार्केट के में अच्छी खासी धुलाई झेलें, ये एक कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। अगर आप देखें कंपनी के डिविडेंड यील्ड की तो 0.62% का डिविडेंड यील्ड भी देता है। और अपने सेक्टर में अगर आप कंपेयर करें, you will be interest you will be interested to see the the vis-a-vis ranking in valuation. तो दोस्तों आपको जानकर के हैरानी होगी कि फेडरल बैंक वो प्राइवेट सेक्टर बैंक है जो कि सभी प्राइवेट सेक्टर बैंक में सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। अगर आप एच डी एफ सी बैंक को देखें 19 के पी पे है, I C I C I bank almost 20 touch करने वाला है, एक्सिस बैंक 14, कोटक महिंद्रा बैंक 20, I D B I bank 14, yes bank तो 47 है। फेडरल बैंक आपको सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है अभी भी, और उसके पीछे का रीज़न सिर्फ एक है, कंपनी की कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस। अगर आप देखें जून 2021 में जहां कंपनी की सेल्स होती थी मात्र 3500 करोड़ की, जो कि जून 2024 में all time high sales post करी कंपनी ने 6700 करोड़ की। वहीं बात करें प्रॉफिट्स की, जहां 350 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट्स होते थे 3 साल पहले, जो कि बढ़ के भी 1000 करोड़ क्रॉस कर चुके हैं। और वही रीज़न है दोस्तों कि अगर प्रॉफिट्स 3 टाइम्स हो जाएंगे तो कंपनी के कंपनी का स्टॉक भी 3 टाइम्स ही हो जाएगा। 2021 में दोस्तों ये स्टॉक 70-80 रुपए के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था और हम लोग हमेशा स्टॉक में पॉजिटिव रहे हैं। ये स्टॉक दोस्तों 40 रुपये में मिला है, लेकिन we have always maintained our stance कि Federal Bank is a stock जिसको कि अगर आप लेना चाहते हैं तो ये स्टॉक आप लेकर के भूल सकते हैं। Again I am not telling you to buy any stock, but yeah I want you to study these stocks. अगर आप देखें फेडरल बैंक को तो फेडरल बैंक 2021 में ट्रेड कर रहा था 80 रुपये, 2022 it went to 120, thereafter 160, और अभी स्टॉक ने ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो 200 प्लस के लेवल्स को रिसेंटली टच किया है। अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक यहाँ पर लेने लायक है, तो दोस्तों मैं तो यही बोलूँगा कि अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का है तो why not, you must study it. But yeah अगर आप सोच रहे हैं कि ये स्टॉक यहाँ पर बहुत महंगा हो गया है, सो मैंने अभी वैल्यूएशन वाइज भी आपको दिखाया कि अभी भी despite having risen almost 3 times in past two two and half years, 3 years, तो ये स्टॉक अभी भी अपने सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है as compare to its peers. उसी प्रकार का एक और इन्वेस्टमेंट zerodha ने किया है जो कि किया है उन्होंने रेडिको खेतान में, और रेडिको खेतान में भी उनका सब्सटैंशियल इन्वेस्टमेंट है, वन पॉइंट ज़ीरो फोर परसेंट की ओनरशिप है स्टेक की, जिसमें करीब करीब 14 लाख शेयर्स पोर्टफोलियो में zerodha के हैं। रेडिको खेतान के बारे में बात करें, as you can see here right here, almost 100 के पी पे ये स्टॉक मिल रहा है। दोस्तों अगर आपको मालूम नहीं है रेडिको खेतान के ब्रांड्स के बारे में, एक से एक ज़बरदस्त ब्रांड कंपनी निकालता है। अभी रिसेंटली कंपनी का एक ब्रांड जो कि काफ़ी फेमस चल रहा था, single malt whisky which is Rampur. But again I am telling you, you are not recommended to consume liquor, it is very very injurious to to your health. But हाँ, कुछ कुछ फ्लैगशिप ब्रांड्स हैं, जैसलमेर, संगम एंड जो कि वर्ल्ड मॉल्ट विस्की नाम से जाना जाता है, और इसके अलावा एक इंडियन क्राफ्टेड जिन है जिसका नाम है जैसलमेर, और सिंगल मॉल्ट विस्की है रामपुर जो कि भी रिसेंटली कंपनी ने लॉन्च करी थी। बहुत फेमस हुए हैं ये ब्रांड्स रिसेंटली, और वही रीज़न है दोस्तों कि स्टॉक इस समय आपको अगर आप देखें तो बहुत ही प्रीमियम वैल्यूएशन पे मिल रहा है। अगर आप देखें ये स्टॉक आपको 101 के पी पे मिल रहा है। प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करें 40% की प्रमोटर होल्डिंग है और पब्लिक होल्डिंग है 16%, मतलब ऑलमोस्ट 84% की जो होल्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है। लेकिन दोस्तों लिकर स्टॉक्स और जो सिन स्टॉक्स होते हैं लाइक आईटीसी, आईटीसी तो फिर भी एक मल्टी, मल्टी बिजनेस में है, अगर सिर्फ, uh, सिर्फ सिगरेट और टोबैको के बिजनेस में नहीं है, एफएमसीजी बिजनेस में ही है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें रेडको खेतान, तो रेडको तो सिर्फ और सिर्फ अल्कोहलिक बीवरेजेस में शामिल है। तो कई सारे लोग हैं जो कि इस तरह के सेक्टर और इस तरह के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट ही नहीं करते हैं। They consider it sin to invest in such kind of businesses including some Jain and Marwari families. Notwithstanding that दोस्तों बात करें हम लोग कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो as you can see here January June 2021 में जहां कंपनी की सेल्स 600 करोड़ थी, जो कि बढ़ के ऑलमोस्ट अभी 1200 करोड़ के आसपास पहुंचने वाली हैं within a span of 3 years. तो कंपनी के जो सेल्स हैं वो टू एक्स हो गए हैं इन 3 ईयर्स। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो प्रॉफिट्स जो कि 60 करोड़ के थे, अगर आप देखें तो कंपनी के प्रॉफिट्स हैव बीन वॉलेटाइल, और अभी जो कंपनी ने जून के क्वार्टर में प्रॉफिट्स पोस्ट किए हैं दे आर 76 करोड़। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कंपनी के प्रॉफिट्स उतने सब्सटैंशियल नहीं बढ़े हैं जितनी कंपनी की सेल्स बढ़ गई है। अगर आप देखें 2021 में कंपनी की सेल, कंपनी का स्टॉक का प्राइस था समवेयर क्लोज टू 700, 800, 700, 800 से स्टॉक ऑलरेडी 22, 2300 के लेवल्स को टच कर चुका है। मतलब पिछले ढाई तीन सालों में stock has already given you 3x kind of returns. So तो zerodha के जो इन्वेस्टमेंट है they have been very fruitful and have given sizable returns as well. Actually क्या है कि जब कभी भी आपकी किसी कंपनी में ओनरशिप 1% से ऊपर होती है तो वो, वो चीज़ मीडिया में हाईलाइट हो जाती है, क्योंकि उसका आपको एक्सचेंज में फाइलिंग करना पड़ता है। एक्सचेंज की रिपोर्ट से ये पता चल जाता है कि who is the actually actual owner of that stake. तो uh, अगर अदरवाइज तो I am pretty confident Zerodha must be having lot of other stocks in their portfolio as well. अब तीसरा स्टॉक दोस्तों जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं, स्टॉक का नाम है बीएसई। अब बीएसई में zerodha Broking का जो स्टेक है दैट इज़ मैसिव 1.68% और इन्होंने इसको थोड़ा सा आ, पहले भी बाय किया हुआ है, बहुत ज़बरदस्त रिटर्न ये स्टॉक दे चुका है। अगर आप देखें कि स्टॉक ने, स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी अच्छा खासा जंप कर चुका है। It is more because of the P expansion, क्योंकि स्टॉक पहले तो ये सिर्फ एक्सचेंज का काम करता था, उस समय कोई भी डेरिवेटिव्स नहीं थे। उसके बाद कंपनी ने वीकली एक्सपायरी भी स्टार्ट करी और जैसा कि आप जानते हैं कि वीकली एक्सपायरी और मंथली एक्सपायरी में अच्छा खासा टर्नओवर भी बीएसई का आने लगा था। अनफॉर्चुनेटली अभी जो सेबी के एफ एंड ओ के नियम आए हैं उसके चलते बीएसई को काफ़ी बड़ा झटका लगा है और हो सकता है स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन आए in short term. But whereas अगर आप स्टॉक के बारे में बात करें तो पब्लिक होल्डिंग इज 55%, Return on equity is close to 15%, return on capital employed is close to 20%। जैसा कि आप देख पा रहे हैं company is absolutely debt free, light business model है। और वैसे भी मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ दोस्तों, कोई स्टॉक रहे कोई स्टॉक ना रहे, किसी स्टॉक को प्रॉफिट हो ना हो, लेकिन एक्सचेंजेस हमेशा चलते रहेंगे। इन्वेस्टर आज से 20 साल बाद पहले भी थे, 25 साल पहले भी थे, आज भी हैं। एक्सचेंज बीएसई पहले भी था, आज भी है। और इसी प्रकार से दोस्तों ये वो बिजनेस है जो कि कंटिन्यू रहेगा इन फ्यूचर एज वेल। यही रीज़न है दोस्तों कि 2021 जून में जहां कंपनी की सेल्स थी मात्र 180 करोड़, जो कि बढ़ करके जून 2021 में 670 करोड़ पहुंच गई है। मतलब सीधे सीधे अगर आप देखें तो almost close to 4 time sale हो चुकी हैं। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें 52 करोड़ से 264 करोड़, मतलब 5 टाइम्स प्रॉफिट्स हो चुके हैं। और एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है जो कि उन्होंने किया है। स्टॉक के बारे में बात करें, as you can see stock is presently trading at 4100 price range. और uh, कई सारे लोग, कई सारे एनालिस्ट का मानना है कि जो सेबी के रीसेंट डायरेक्टिव्स हैं इससे बीएसई को बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि बीएसई को बेनिफिट मिलेगा इसलिए नहीं कि बीएसई के लिए पॉजिटिव है, इसलिए क्योंकि इसके जो कॉम्पिटिटर हैं एनएसई, उसके लिए बड़ा नेगेटिव है, क्योंकि वीक में सिर्फ एक ही एक्सपायरी रखनी है। और जैसे कि आप लोग जानते हैं एनएसई के लिए निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज भी एक्सपायरी थी, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज जिसको बोलते थे फिन निफ्टी, इसके अलावा फिन निफ्टी के अलावा निफ्टी बैंक भी था, और निफ्टी बैंक के अलावा निफ्टी फिफ्टी भी था। तो ये तीनों की तीनों एक्सपायरियाँ चलती थी। इसके अलावा मिड कैप और स्मॉल कैप भी ज़बरदस्त तरीके से ट्रेडिंग चल रही थी। बट अनफॉर्चुनेटली अभी वीकली एक्सपायरी सिर्फ एक ही होगी एक्सचेंज के द्वारा, तो एनएसई को NSE will have to forgo these expiries and this entire volume may shift towards BSE. कुछ और भी कंपनीज है दोस्तों जिनमें उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, but the companies have not performed. तो दोस्तों ये लेसन है आपके लिए कि जब कभी भी किसी पोर्टफोलियो को आप बनाते हैं उसमें सारे के सारे स्टॉक आउट परफॉर्मर्स नहीं रहेंगे। फॉर एग्जांपल उनके इन्वेस्टमेंट कार ट्रेड में अगर आप देखें तो कंपनी का जो मार्जिन्स हैं दे आर गुड, कंपनी का जो पी रेशियो है that has risen high because company की जो प्रॉफिटेबिलिटी मैट्रिक्स है वो बड़ी पुअर है। अच्छा, मैं इस मैं चाहता हूँ कि ये दोनों स्टॉक्स आप डिटेल में स्टडी करें। कार ट्रेड को अगर आप देखें दोस्तों, ये स्टॉक जिस जिस प्राइस पे लिस्ट हुआ था सोलह सौ सोलह सौ के प्राइस को अभी तक अचीव नहीं कर पाया है। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है नाइन हंड्रेड के आसपास, ऑल्दो स्टॉक ने नीचे के लेवल से काफ़ी रिकवर किया है एंड होपफुली स्टॉक का जो ब्रेकआउट लेवल है वो है क्लोज टू वन थाउजेंड, जहाँ से स्टॉक बार बार गिर जा रहा है। और जिस तरह से लोगों के बीच में लग्जरी कार्स को ख़रीदना एक कॉमन हैबिट्स बन गई हैं और रीसेल लग्जरी कार्स खरीदते हैं लोग, ऐसे में दोस्तों car trade is going to be one of the major beneficiaries. और इंडिया वैसे भी दोस्तों अभी बहुत ही तेज़ी से टू व्हीलर से फोर व्हीलर में ट्रांसफॉर्म हो रहा है। So car trade is a great business which slowly will outperform in due course of time. Next stock दोस्तों जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं वो है R B L bank. R B L bank में भी Zerodha broking का एक एक अच्छा खासा साइजेबल इन्वेस्टमेंट है। And if you ask me 1.25% का जो स्टेक है जिसमें कि ऑलमोस्ट 75 लाख से ज़्यादा के शेयर्स uh, वो होल्ड करते हैं। स्टॉक को जैसा कि आप देख पा रहे हैं, stock has been under performing. Stock ने प्री कोविड के लेवल्स को भी अटेन नहीं कर पाया है, क्योंकि दोस्तों जब कभी भी रिजल्ट्स आते हैं सो रिजल्ट्स में इधर एन पी ए ज़्यादा होते हैं या तो प्रॉफिटेबिलिटी मैट्रिक्स ड्रॉप हो जाती है, प्रोविजनिंग बढ़ जाती है। तो कभी अभी भी आर बी एल बैंक के ऐसे नतीजे नहीं आए कि जब बिल्कुल कोई भी ऑब्जर्वेशन ना हो। या तो एन पी ए बढ़ जाएंगे तो प्रॉफिट्स ड्रॉप हो जाएंगे, प्रोविजंस कम हो जाएंगे, या तो फिर ओवरऑल ओवरऑल ही अंडर परफॉर्मेंस दिखा देंगे, हर एक फ्रंट पे अंडर परफॉर्मेंस दिखा देंगे। तो यही रीज़न है दोस्तों कि RBL Bank has been under performing. But the result, the aim, the aim to of making this video is that you must keep your money invested. You must always invest your surplus money, but at the same time always remember that not 100% of your investment is going to give you multi-bagger returns. This is what you have to learn from this important video. I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। In case yes, do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then, bye bye for now.